Hello dear learners, how are you? Hope so you are fine and doing well. So आज की कक्षा में हम लोग क्या पढ़ेंगे? अनुकूलन में होने वाले परिवर्तन यानी चेंजेस ड्यूरिंग एडेप्टेशन। ठीक है, अब देखो इसको पढ़ने से पहले मैं आपको कुछ जानकारी देना चाहूँगी, वो ये कि pdf के लिए आप हमारे Telegram चैनल से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। पूरी पूरी बुक्स की pdf आपकी जो क्लासेस कंप्लीट हो चुकी हैं उसकी ऐप पे अवेलेबल है। अब आप सोच रहे होंगे क्या मैम इसके लिए पे करना पड़ेगा? नहीं, कुछ भी पे नहीं करना है कहीं पे भी, सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है आपके लिए। सो डोंट टेक टेंशन, बस प्ले स्टोर पे जाइए और सर्च करिए M A N I S H S A H A R, ये आपको ऐप मिल जाएगा और आप यहाँ से ऐप इंस्टॉल करके वहाँ से पूरे पूरे pdf ले सकते हैं, पढ़ सकते हैं, रिविज़न कर सकते हैं, नोट्स बना सकते हैं। ठीक है, सो, उससे पहले भी आपको एक बता दें, एक कक्षा आपकी शाम को पाँच बजे चलती है, एक कक्षा आपकी शाम को सात बजे चलती है और एक तो ये आपके मॉर्निंग में नौ बजे मैं यूज़ चला ही रही हूँ। उसके बाद में मैथ्स की पूरी पूरी क्लासेस आपकी कंप्लीट हो चुकी हैं। अगर आपने मैथ्स की एक बार क्लास देख ली और अभी भी लगता है कि आपको कॉन्फिडेंस नहीं है, सो एक बार जाइए फिर से देखिए, कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करिए, जो क्वेश्चंस ना आए वो आप Telegram पे भेज सकते हैं, वहाँ पे जो भी बच्चे हैं वो सॉल्व कर देंगे, या नहीं होगा तो मैं आपको सॉल्व करके बता दूँगी, है ना। सो, ऐसे करके आप मैथ्स का भी रिवीजन कंटिन्यू करते रहिए, मैथ्स आपकी रिवीजन से छूटनी नहीं चाहिए। और जो बच्चे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें, है ना, और उनको बता दें कि आप प्लेलिस्ट के सेक्शन में जाकर के पुरानी क्लासेस आराम से देख सकते हैं। बाकी इसके बाद में सोशल साइंस और साइंस की क्लासेस बचेंगी, वो भी मैं आपको जल्दी ही कराने का प्रयास करूँगी। और इस सेशन के एंड में कुछ आपके लिए होमवर्क ज़रूर दिया जाना है, सो बिना वो होमवर्क सुने, बिना वो चीज़ें जाने आप कहीं नहीं जाएंगे। ओके, सो देखिए अब हम लोग आज बात करेंगे शरीर बनावट यानी बॉडी कंटूर के अकॉर्डिंग क्या होता है। वातावरण के अनुसार शरीर चपटा, पतला, लंबा, बेलनाकार, लंबा चौड़ा अथवा हल्का फुल्का होता है। अब देखिए नेपाल के जो लोग होते हैं वो थोड़े से आपको डिफरेंट दिखेंगे अपेक्षाकृत जो आपके यहाँ पे नॉर्दर्न इंडिया के लोग हैं या साउदर्न इंडिया के जो लोग हैं उनके। तो ये सब चीज़ें होती हैं कि जो लोग जहाँ के होते हैं ना वहाँ की परिस्थितियाँ कुछ इस प्रकार से होती हैं कि वो आपके वैसे ही आप अनुकूल हो जाते हैं। सिर की यदि बात की जाए तो सिर की स्थिति तथा बनावट भी वातावरण के लिए उपयुक्त होती है। कैसे होती है? इसी कारण ये पीछे को खिंचा हुआ, चपटा या फैला हुआ या फिर पतला हो सकता है। सिर पर नेत्रों की स्थिति तथा निमेषक झिल्ली यानी निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन आवश्यकता अनुसार पाई जाती है। नेत्र त्वचा के नीचे छिपे हुए अथवा सिर पर उभरे हुए होते हैं। बाह्य कर्ण का बड़ा होना या छोटा होना या ढका होना भी किस पर निर्भर करता है? वातावरण पर निर्भर करता है। इस प्रकार नासिका छिद्र की स्थिति भी बदल सकती है। जैसे आप ये मान लो कि ज्योग्राफिकल कंडीशन के अकॉर्डिंग, यानी कि कहीं पे ज़्यादा सर्दी हो रही है, कहीं पे पूरा टाइम गर्मी हो रही है, कहीं पे बहुत ज़्यादा बरसात हो रही है, सो इस हिसाब से आपके जो स्ट्रक्चर्स होते हैं फेस के वो बने हुए होते हैं, है ना। अब देखो जैसे बात की जाए यदि, तो आप देखते हो जहाँ पे आपका ये जो ईयर है ना, तो यहाँ पे देखो ये जो कान, जहाँ पे कान छिदता है ना लड़कियों का, उसी को बोलते हैं बाह्य कर्ण यानी पिन्न, है ना। ये एक बॉडी का ऐसा पार्ट होता है जहाँ पे आपकी कोई भी बोन्स नहीं पाई जाती हैं, कोई भी हड्डियाँ नहीं पाई जा सकती हैं। पर उसके बाद में क्या है देखो, स्ट्रक्चर ऑफ लिम्स क्या है कि विभिन्न जातियों में वातावरण के अनुसार अग्र तथा पश्च पादों की रचना, रचना में अंतर आ जाता है। दौड़ने वाले जंतु जैसे घोड़े में पैर अधिक मजबूत होते हैं, है ना। उसके बाद में पर पर रहने वाले जंतुओं जैसे बंदर में पतले और पकड़ने होल्डिंग में सक्षम होते हैं। तैरने वाले जंतुओं जैसे व्हेल के में पतवार के समान, उड़ने वाले जंतुओं में जैसे पक्षी में चमगादड़, बैट में पंखों के रूप में तथा गड्ढा खोदने वाले जंतुओं जैसे खरगोश आदि के पंजे क्लॉ के समान बन होते हैं। देखो सबके अकॉर्डिंग अलग अलग चीज़ें इसलिए होती हैं भाई, किसी को दौड़ना है तो किसी को चलना है, किसी को पानी में रहना है, सो उनके हिसाब से उनके जो शरीर की रचना है वो बनी हुई होती है। अब इसी प्रकार से आप देख लो अंगुलियों की संख्या, वातावरण की आवश्यकता के अनुसार पैरों में अंगुलियों की संख्या में भी परिवर्तन होता है। उसके बाद में प्लांटिग्रेड पैर, कैसे प्लांटिग्रेड फुट में पांच अंगुलियां होती हैं तथा पैर की पूरी तली पृथ्वी पर टिकी होती है। आप अपना ही एग्जाम्पल ले लो, जैसे भालू, बैबून तथा मनुष्य। उसके बाद में एक लो एक तरीके कैसे होते हैं, डिजी कैसे होते हैं, डिजिटीग्रेड, यानी डिजिटीग्रेड फुट वाले में क्या होता है, चार अंगुलियां होती हैं, और जैसे हाइना हो गया आपका, है ना। उसके बाद में एक होते हैं अनगुल्गी ग्रेड फुट, इसमें क्या होता है, अंगुली ग्रेड पैर होते हैं, अर्थात इसमें एक ही उंगली होती है, जैसे घोड़े में। पूंछ की यदि बात करो तो पूंछ क्या एक संतुलन अंग है, जिसे आप बैलेंसिंग ऑर्गन भी पूछ कहते हैं। आपसे क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि what is the balancing organ, और आपको दे दिया जाएगा लेग, टेल, है ना, उसके बाद में दे दिया जाएगा आ, कुछ भी मान लो स्टमक और हेड, तो आपको बैलेंसिंग ऑर्गन, आप कुछ बच्चे दिमाग लगा देंगे कि अरे बैलेंस तो पूरी बॉडी को कंट्रोल माइंड करता है, तो चलो माइंड टिक लगाए हो। नहीं, अगर आपने पढ़ा होगा तो ही आप सही कर पाओगे कि संतुलन ऑर्गन आपका क्या है, यानी कि बैलेंस ऑर्गन आपका क्या है, बैलेंसिंग तो पूछ, है ना, इसके रूप में प्रयोग हो सकती है या सुरक्षा का कार्य कर सकती है अथवा आधार पर लिपटने का भी कार्य कर सकती है। इसी प्रकार इनकी संरचना फैली हुई, पतली, लंबी तथा कैसी होती है, कुंडलित हो सकती है। त्वचा की यदि बात की जाए, स्किन की बात की जाए, तो वातावरण के उपयुक्त जंतुओं की त्वचा में भी परिवर्तन हो जाता है। जलीय जातीय जलीय जातियों में चिकनी वायु में रहने वाले पंख व परयुक्त पृथ्वी पर पाए जाने वालों में बालयुक्त यानी हेरिय त्वचा होती है। अब अनुकूलन के प्रकार होते हैं। पहला यदि बात करो तो दौड़ने के उपयुक्त यानी कैसे, करसोइल एडेप्टेशन, गड्ढा खोदने के उपयुक्त या क्या कह सकते हैं आप इसे, फॉसिल का एडेप्टेशन। फिर जलीय अनुकूलन यानी एक्वेटिक एडेप्टेशन, चढ़ने में उपयुक्त अनुकूलन यानी स्कैंसरियल एडेप्टेशन। तो देखो सबसे पहले यदि दौड़ने के उपयुक्त की बात की जाए तो ऐसे जंतु पृथ्वी पर तेज दौड़ने वाले स्वभाव से होके होते हैं, जैसे घोड़ा हो गया आपका, एंटीलोप हो गया। एंटीलोप जैसे आपका चीता दिखता है ना, लगभग वैसे ही दिखता है कुछ, ठीक। गड्ढा खोदने के उपयुक्त या फॉसरियल एडॉप्टेशन किसे कहोगे तो इस प्रकार के तंतु अधोभूमिक यानी अंडरग्राउंड जीवन निर्वाह के लिए गड्ढे खोदते हैं, जैसे चूहे, कीट भक्षा, स्तनधारी आदि। जैसे चूहे देखो आप क्या करते हैं, बिल बना लेते हैं अपना गड्ढा खोद के, तो उस अब उनको गड्ढा खोदने के लिए कैसे चाहिए, नुकीले पंजे चाहिए ना, तो उनका क्या होगा सिस्टम वैसा ही होगा। अब जलीय अनुकूलन मतलब जो जीव, जो जंतु हैं जो आपके पानी में रह रहे हैं, जो जल में रह रहे हैं, उनकी शारीरिक संरचना स्थलीय जो जंतु हैं उनसे काफ़ी अलग होगी। तो जल में रहने के लिए उपयुक्त, उपयुक्त जंतुओं में मछलियाँ, व्हेल तथा सायरन आदि जीवों की जातियाँ हैं। चढ़ने में उपयुक्त अनुकूलन के अंतर्गत यदि बात करें तो ये जंतु वृक्षों, दीवारों या चट्टानों पर चढ़ने के लिए उपयुक्त होते हैं, जैसे कुछ सरीसृप यानी आपके रेप्टाइल्स हो गए, कुछ आपके बर्ड्स की होती हैं बातें और आदि बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं। नेक्स्ट आपका आता है वायवीय अनुकूलन यानी वॉलेंट और एरियल। वायु में रहने वाले जंतुओं में प्रमुख पक्षी हैं, किंतु चमगादड़ जैसे स्तनधारी भी वायु में रहते हैं। गुफा एवं गहरे समुद्र के उपयुक्त अनुकूलन यानी cave and deep sea adaptation. कुछ जंतु गुफा में रहते हैं तथा कुछ समुद्र में की गहराई में, जैसे मछलियां आदि। मरुस्थल के उपयुक्त अनुकूलन की यदि बात की जाए डेजर्ट एडेप्टेशन की, तो ऊँट आदि कुछ जंतु मरुस्थल में रहने के लिए उपयुक्त होते हैं। वातावरण के अनुसार जीव जातियों का अनुकूलन जी जैव विकास में विशेष महत्व रखता है, क्योंकि इस प्रकार उपयुक्त होकर धीरे धीरे नई जातियों के बनने में सहायता मिलती है। अनुकूलन यानी कि एडाप्टेशन, देखो अनुकूलन में होने वाले परिवर्तन तथा अनुकूलन के प्रकार की जानकारियां आपने प्राप्त की हैं। उपर्युक्त बातों के कुछ उदाहरण एवं क्रियाकलापों के माध्यम से आप जीवों में अनुकूलन की ओर समझ सकते हैं। अब ये जो क्रियाकलाप है ना, ये आप खुद से पढ़ लीजिएगा, क्योंकि ये ना एक्टिविटी जो आप पढ़ते हो ना, एक्टिविटी ये वो है, if you want you can, otherwise skip this part. Then after let's read next point कि वातावरण में रहने के लिए मछली में श्वसन के लिए क्या होता है, जल क्लोम होते हैं। ऐसा नहीं है कि आपके नोज हैं तो आप तो क्या कहाँ रह रहे हैं, आप तो स्थल में रह रहे हैं, मछली कहाँ रह रही है, तो मछली क्या है बताओ, बोलो भैया, मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है, हाथ लगाओगे तो डर जाएगी, बाहर निकालोगे तो मर जाएगी, कुकर में डालोगे तो पक जाएगी, बताओ सही है ना।
सो, मछली के लिए नोज़ नहीं होती है उनकी कि वो नोज़ से बढ़िया सांस ले रही है आपकी तरह, ऐसा नहीं होता है। इनमें श्वसन के लिए जलक्लोम होते हैं, तैरने के लिए शरीर धारा रेखित तथा चपटे पंख होते हैं। कभी आप गौर करिएगा आप फिश को एकदम कैसे पंख होते हैं इनके, ये नहीं कि चिड़िया की तरह पंख है, इनके पंख चपटे होते हैं अन्य की अपेक्षा। शरीर को सड़ने से बचाने के लिए, देखो पानी में कोई चीज़ पड़ी रहेगी तो सीधी सी बात है वो सड़ जाएगी। अब भाई मैम मछली क्यों नहीं सड़ती है? सो आइए बताते हैं आपको एक इंटरेस्टिंग फैक्ट कि आखिर मछली भी पानी में पड़ी रहती है तो क्यों नहीं सड़ती है। तो मछली को सड़ने से बचाने के लिए मछली के शरीर में जलरोधी शल्क पाए जाते हैं, है ना, जो उनको मतलब जल को मछली के शरीर में प्रवेश ही नहीं करने देते हैं। मछली के गर्दन का अभाव होता है, मतलब गर्दन नहीं होती है एक तरीके से। आंखों पर निमेषक पटल होती है, मतलब निमेषक पटल का अर्थात एक झिल्ली होती है। ये सभी लक्षण मछली को जल में रहने के लिए आवश्यक है। अगर इनमें से कोई भी एक चीज़ मिसिंग होगी तो मछली जो है वो जिंदा नहीं रह पाएगी। क्यों? क्योंकि मतलब उसको जिंदा रहने के लिए जैसे आपको सांस, भोजन, पानी, रोटी, कपड़ा, मकान की जरूरत है, वैसे मछलियों के लिए रोटी, कपड़ा, मकान, ये सब चीज़ें होती हैं, ऐसे समझ लो आप। इसी प्रकार अन्य जलीय जंतुओं में भी विशेषताएं पाई जाती हैं जिनके कारण ही वे जल में निवास कर पाते हैं। भाई यही सेम चीज़ें अलग अलग जो आपके वाटर में एनिमल्स, जो आपके वाटर में ऑर्गेनिज्म है, है ना, उनकी भी यही सब नीड्स होती होंगी। उपयुक्त पौधों को आपने तालाब में, पोखरों में देखा होगा, पोखर अर्थात तालाब, है ना, बोल लो आप। प्रशिक्षु इन पौधों को एकत्रित कर किसी एक जार में प्लास्टिक बॉक्स, ये देखो ये सब आपकी एक एक्टिविटी दी हुई है, आप ये एक्टिविटी आराम से पढ़ लीजिएगा, if you want then you can, है ना। अब देखो क्या आप मरुस्थल में पाए जाने वाले किसी पौधे अथवा जंतु के नाम बता सकते हो? जंतुओं की अगर याद बात की जाए जो आपके मरुस्थल में पाए जाते हैं तो कौन से हो गए आपके? ऊँट हो गया, गिरगिट हो गई, छिपकली हो गई आदि। पौधों की यदि बात की जाए तो आपके नागफनी, बबूल, खजूर, ये सब कहाँ पाए जाते हैं? आपके मरुस्थल में पाए जाते हैं। मरुस्थल में अर्थात जहाँ पे क्या हो, पानी की कमी थी, तो ये कटीले होते हैं। कैसे होते हैं? कंटीले झाड़ियाँ होती हैं। मरुस्थल में रहने वाले जंतुओं को अधोलोकित कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है। पहली बात पानी की कमी कम है, उसके बाद तेज धूप तथा गर्म बालू, साथ में कांटेदार तथा शुष्क पेड़ पौधे, इनका सामना करना पड़ता है किसको? जो आपके रेगिस्तान में क्या है, जीव है। उपयुक्त कठिनाइयों के प्रति जो जंतु जितना अधिक अनुकूलित हो सकता है वह उतनी आसानी से मरुस्थल में जीवित रहने में समर्थ होता है। जैसे ऊँट, ऊँट के शरीर में अधोलिखित विशेषताएं पाई जाती हैं। भाई अब वो उसी कंडीशन में रह रहा है तो उसको वहीं अच्छा लगेगा, वो अपने आप को उसी के प्रकार अनुकूल कर लेगा। ऊँट के खुर गद्दीदार एवं तलवे चौड़े होते हैं, इससे इसका पैर रेत में धंसता नहीं है। आप पैर रखोगे ना जब रेत में तो क्या होगा, वो रेत में आपका पैर धंस जाएगा, लेकिन जब ऊँट पैर रखेगा तो वो नहीं धंसेगा। क्यों? क्योंकि उसका जो खुर होता है, खुर अर्थात जैसे ये आप देखते हो ना खुर, नेल्स वाला, है ना, पैर का पंजा जिसे आप समझ लो। तो वो कैसे होता है, गद्दे और तलवे उसके कैसे होते हैं, चौड़े होते हैं। पानी मिलने में पर वो एक बार में पचास लीटर तक पानी पी जाता है। ऊँट लगभग दस दिन तक पानी बिना पिए जीवित रह सकता है। क्या आप जीवित रह सकते हो बताओ? क्या तो और नहीं तो क्या मैम? हाँ अभी हम बता रहे हैं मैम, अभी कभी ट्राई भी नहीं करना, नहीं तो मारे और जाओगे। मारने की जरूरत ही नहीं, अपने आप पे मर जाओगे अगर नहीं पियोगे तो। हाँ कुछ एक्सेप्शनल केस होते हैं तो आप उनको ट्राई करने की कोशिश ना कीजिएगा तो ज़्यादा बेहतर है, शिक्षक बनिए आप, है ना। आपको Guinness world of book record में नाम नहीं लिखवाना है। सो, अभी आपसे ये क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि ऊँट एक बार में कितने लीटर पानी पी सकता है, बताओ फटाफट से लिखो लाइव चैट में, कितने लीटर पी सकता है? तो पचास लीटर पी सकता है, वेरी गुड। कितने दिन तक बिना पानी पिए जीवित रह सकता है? तो ma'am ten days, very good. Now move to the next point. देखो पानी की कमी होने पर यह लगभग आधा लीटर मूत्र त्याग करता है, जो सामान्य परिस्थिति का लगभग बारहवां भाग है। ऊँट को पसीना नहीं आता, सबसे बड़ी बात, कितनी अल्टीमेट है, चाहे गर्मी हो सर्दी बरसात जाड़ा, मतलब इनको ना जो है गर्मी वाले बरमूडा चाहिए, है ना, ना शॉर्ट्स चाहिए इनको, बढ़िया ना ठंड वाले लोअर चाहिए, कोई दिक्कत ही नहीं है आराम से। ये वातावरण के ताप और शरीर के ताप में अंतर कम करने के लिए अपने शरीर का ताप बढ़ाकर लगभग बयालीस डिग्री सेंटीग्रेड तक कर सकते हैं। मतलब ये खुद है अपना कट जो आपका टेम्परेचर होता है मैनेज कर लेते हैं। ऊँट के कुबड़ में भोजन संग्रहित रहता है, विषम परिस्थितियों में यहीं से संग्रहित भोजन का प्रयोग करते हैं। मतलब ये क्या करते हैं, फूड को स्टोर कर लेते हैं। कौन? ऊँट। मरुस्थलीय कंटीले पौधों को खाकर आसानी से जीवित रह सकते हैं। ऐसा नहीं कि उनको अगर भोजन नहीं मिला तो वो जिंदा नहीं रह पाएंगे, बिल्कुल जिंदा रह लेंगे। क्या खाएंगे? तो जैसे ये जो पेड़ आपको भी हमने कंटीली वाले पढ़ाए ना, नागफनी वगैरह, वो ये सब खा सकते हैं। मरुस्थलीय कंटीली पौधों को खाकर आसानी से जीवित रह सकते हैं। जंतुओं के समान मरुस्थल में उगने वाले पेड़ पौधों को भी अधोलिखित कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ जंतुओं को ही, अपितु पेड़ पौधों को भी सामना करना पड़ता है। किसका? पानी की कमी रहती है तभी तो वो कंटीले पेड़ होते हैं। साथ में सूर्य का तेज प्रकाश, जिनमें कितनी धूप होती है, दिन के समय में उच्च तापमान, इतना उच्च तापमान होता है कि आप ना ऐसे चाय का पतीला रख दो, चाय आपकी बन जाएगी, और रात में बहुत ठंडी हो जाती है अचानक से, है ना। इन कठिनाइयों का सामना करने के लिए पौधों में जल की कमी को रोकने एवं जल को संचित करने के लिए शारीरिक परिवर्तन अर्थात अनुकूलन होता है। इसके लिए मरुस्थलीय पादपों में अधोलिखित परिवर्तन होते हैं, यानी ये आपके क्या होते हैं, चेंजेस होते रहते हैं। देखो जो बच्चे नए हैं उनको मैं बता दूं कि आप चैनल को सब्सक्राइब करके फटाफट से बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। बाकी आपकी मैथ्स की एक प्लेलिस्ट होगी, अगर आपने मैथ्स की क्लास नहीं देखी वो देख लीजिएगा। एक आपकी Bal Vikas की क्लास लगभग कंप्लीट होने पे वो ज़रूर देखिएगा, हिंदी की क्लास देखिएगा, मतलब सारी क्लासेस आपको देखनी है और अल्टीमेटली बहुत अच्छा स्कोर करके आना है, ठीक है। अब देखो तना मांसल चपटा हरा एवं स्पॉन्जी हो जाता है, जो भोजन बनाने तथा जल संचित करने का कार्य करता है, जैसे नागफनी हो गया। पत्तियों तथा तनों की सतह पर क्यूटिकल पत्तियां कांटों या शल्क के रूप में पाई जाती हैं, जैसे नागफनी, कैक्टस तथा सतावर आदि। कुछ पौधों की पत्तियां कैसी होती हैं, मांसल होती हैं और इनमें जल संग्रह होता है, जैसे घीक्वार। पत्तियों में रंध्र यानी गड्ढों में धसे रहते हैं, इसमें वाष्पोत्सर्जन कम होता है, जैसे कनेर। कुछ ऐसे जंतुओं के नाम बताओ जो हवा में उड़ते हैं। कीट तथा पक्षी हवा में उड़ते हैं। इन जंतुओं में उड़ने हेतु शरीर में अन्य प्रकार के अनुकूलन होते हैं। अब भाई उड़ने वाले हैं, अभी आपने कैसे पढ़ा, जलीय पढ़ा, आप कैसे पढ़ेंगे जो जंतु या पक्षी जो उड़ रहे हैं, आखिर उनमें भी तो कुछ चेंजेस होंगे, कुछ डिफरेंस होगा, तभी तो वो उड़ पा रहे हैं और हम लोग नहीं उड़ पा रहे हैं, आखिर कुछ तो बात होगी ना उनमें। सो आइए जानते हैं कि आखिर उनमें ऐसी क्या बात है। कीट अकशेरुकी प्राणी है। कैसा है? अकशेरुकी। उड़ने हेतु इनके शरीर में कुछ प्रमुख विशेषताएं निम्नवत हैं कि कीटों में एक या दो जोड़ी पंख होते हैं। कीटों में शरीर छोटा और हल्का होता है। इनके शरीर में श्वास रंध्र होते हैं जिनसे शरीर में हवा भरती है और निकलती है, इसी कारण इसका शरीर क्या होता है, हल्का होता है। जैसे आपका तितली हो गई, मधुमक्खी हो गई, घरेलू मक्खी हो गई। क्या आपने सुना है कि इनका वजन पैंसठ किलो का है? नहीं, ये तो ग्राम्स में भी होंगी, है ना, तभी तो ये उड़ पाती हैं। अब देखो पक्षी, अब ऐसा ना करना कि आज से ही डाइटिंग शुरू करना कि मैम हम भी देखिएगा एकदम पतले हो जाएंगे और उड़ना शुरू कर देंगे, ऐसा नहीं होता है। शरीर की संरचना के ऊपर निर्भर करता है, ये सब कोशिश भी ना करना वरना पीट देंगे हम। अब देखो पक्षियों में उड़ने हेतु अनुकूलन क्या है कि सभी पक्षी कशेरुकी प्राणी हैं। उड़ने हेतु इनके शरीर में क्या विशेषताएं पाई जाती हैं कि इनका शरीर नौकाकार तथा धारा रेखित होता है। अग्रपाद पंखों में रूपांतरित होते हैं जो उड़ने में सहायक हैं। अस्थियां खोखली, मजबूत तथा वायु से भरी होती हैं, जिससे इनका शरीर कैसा होता है, हल्का हो जाता है। अब देखो फेफड़ों से वायु कोश जुड़े होते हैं, इनमें हवा भरी रहती है, ये उड़ते समय शरीर को हल्का रखते हैं। जैसे आपका तोता हो गया, गौरैया हो गया, कबूतर हो गया, कौवा हो गया, फक्तर यानी डव हो गया। अब देखो जरा, ये है आपका आज का होमवर्क। क्या कहा मैंने कि ये है आपका आज का होमवर्क। और आपके ये यूनिट वन तो मैंने दो ही मान लो दिन में कंप्लीट कर देखो मैं चाहूँ तो इसको खींच के पढ़ा दूँ, बीच बीच में दस बार बोलें कि चैनल को सब्सक्राइब करो, बीच में पचहत्तर बार बताएं कि M N I S H S H A R नाम से आपका ऐप है, आप प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लो, वहाँ से बुक मिलेंगी, कंटेंट मिलेगा डी एल एड का। अब हम ये बात आपको पचहत्तर बार बताएं तो फिर अभी मैं मैं वीडियो भी बनाम से एक घंटे का हो जाएगा और आप कहेंगे कि अरे वाह बहुत धीमे धीमे कोर्स चल रहा है, इसका मतलब मैम बहुत अल्टीमेट तरीके से पढ़ा दिया। ऐसा कुछ नहीं है, मैं सीरियसली पढ़ा रही हूँ, इसलिए आपकी क्लासेस नियर अबाउट आधे घंटे बीस पच्चीस मिनट में कंप्लीट हो जाती है, है ना। सो फटाफट से देखो, अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करना ना। उसके पहले मैं आपको बता दूं, ये आपके कुछ बहुविकल्पीय प्रश्न है, ये आपको करने होंगे। आज मैं आपकी इसकी pdf भी शेयर कर दूंगी, है ना। बाकी ये आपके कुछ अति लघु उत्तरीय प्रश्न है, ये जरूर कर लीजिएगा। ये क्वेश्चन के आंसर्स आप प्रॉपर लिख करके देंगे हमको, ठीक है। प्रोजेक्ट कार नहीं करिएगा, कोई ज़रूरी नहीं है प्रोजेक्ट कार को स्किप करना है आपको। बाकी यहाँ तक आपको पूरे क्वेश्चंस करने हैं और Telegram पे भेजना है। देखते हैं कौन कितना बढ़िया से आ, लिखता है कौन कितने बढ़िया से हमारे क्वेश्चंस का आंसर करेगा, है ना। सो मैं चेकआउट कर लूँगी एक बार Telegram पे, बाकी आप ऐप इंस्टॉल कर लीजिएगा। pdf के लिए आप हमारे Telegram चैनल से जुड़ जाइए, जिसका चैनल का Telegram चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, या आप M A N I S H A C A D E M I search भी कर सकते हैं, जो आपका चैनल का नाम है वही Telegram चैनल का भी नाम, ठीक। तो ये थी एक छोटी सी जानकारी, छोटी सी क्लास हमारी। कैसी लगी आपको कमेंट सेक्शन, पता नहीं क्यों नहीं कमेंट्स करते हो। अगर कमेंट्स नहीं करोगे ना तो मैम पढ़ाएंगी भी नहीं, बस फिर अकेले पढ़ना आराम से बैठ के, हमें क्या, हम तो चले ही जाएंगे, है ना। आ, तो फटाफट से कमेंट कर देना, और लाइक का टारगेट आपका हंड्रेड लाइक्स का है, so max to max like करेंगे तभी रोज़ क्लासेस आपके रेगुलर हो पाएंगे। अन्यथा हमें क्या है, क्या हमारे यहाँ शादी कार्ड नहीं है, आपको क्या लगता है? हमारे यहाँ भी बहुत कार्ड आए, हम भी आराम से शादी पार्टी इंजॉय करेंगे सबकी तरह, है ना। बताओ यही करना हो तो बताओ, दस बारह दिन की छुट्टी ले लें हम आराम से, फिर वो हुआ करेगा कोर्स, क्या दिक्कत है, है ना। सो, ये तो एक हो गई छोटी सी डांट वाली बात। चलो अब हमेशा की तरह जैसे मैं बोलती हूँ ना कि अपनों के लिए लिख दिया करो जब हम जाया करें, तो फटाफट से लिख दो। अब हम बोलने जाना है अपनी लाइन, अब आप भी लिख दो अपनों के लिए। सो, हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। Till then take care, bye bye, meet up with you in next class. सबका ध्यान रखिएगा, अपना भी ध्यान रखिएगा, ओके।